कहाँ छुपा कर रख दूं अपने हिस्से की शराफत, जिधर भी देखता हूं उधर बेईमान खड़े हैं। क्या खूब तरक्की कर रहा है अब देश, खेतों में बिल्डर और सड़क पर किसान खड़े हैं। नमस्ते, मैं प्रद्युम्न और आप देख रहे हैं News World India. ये सच है कि जो मेहनत करने वाला किसान है अपने हक के लिए सड़कों पर ठंड में मर रहा है, लेकिन उनकी पूरी बात सुनने वाला कोई नहीं है। आज के दौर में वही परेशान है जो मेहनत करने वाले किसान हैं। ये किसान बिल इन दिनों मीडिया में खूब सुर्खियां बटोर रहा है। इतना ही नहीं, सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी एक मुख्य सहयोगी अकाली दल की मंत्री हरसिमरत कौर ने तो इसके विरोध में मंत्री पद भी छोड़ दिया, लेकिन सरकार इससे टस से मस नहीं हुई और विधेयक दोनों सदनों में हंगामे के बीच पास हो गया। लेकिन आज स्पेशल रिपोर्ट में बात किसान बिल की नहीं बल्कि किसानों के आंदोलन इतिहास की होगी। भारत में किसान आंदोलन का काफी लंबा इतिहास रहा है। देश में सहजानंद सरस्वती जैसे किसान नेता हुए, जिन्होंने ब्रिटिश राज में यूनियन का गठन किया था। वहीं राजनीतिक दलों पर यह आरोप आज़ादी के बाद से लगते हुए आए हैं कि समय-समय पर उन्हें लुभाने की कोशिश तो करती है, लेकिन कभी उन्हें वोट बैंक नहीं मानती। इतिहासकारों की माने तो ब्रिटिश भारत के पंजाब प्रांत की विधानसभा ने सर छोटू राम के राजस्व मंत्री रहते हुए साल 1938 में जो पहला कृषि उत्पाद मंडी अधिनियम पारित कर उसे लागू किया था, दरअसल उसकी परिकल्पना चौधरी चरण सिंह की ही थी। जानकारों के मुताबिक चौधरी चरण सिंह जब पहली बार चुनाव जीतने के बाद उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत के संसदीय सचिव बने तो वह कृषि उत्पाद मंडी बनाने के लिए एक बिल लेकर आना चाहते थे, लेकिन पंत ने उन्हें मना कर दिया, जिसके बाद करीब 1937 में चौधरी चरण सिंह ने उत्तर प्रदेश की यूनाइटेड प्रोविंस लिमिटेड असेंबली में एक प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया, लेकिन वो बिल पारित नहीं हो पाया। माना तो ये भी जाता है कि चौधरी चरण सिंह की ओर से लाया गया प्राइवेट मेंबर बिल पास तो नहीं हो पाया, लेकिन इस बिल की जानकारी जब ब्रिटिश राज के पंजाब प्रांत के राजस्व मंत्री सर छोटू राम को मिली तो उन्होंने इस बिल को मंगवाया और फिर लाहौर में भारत के पंजाब प्रांत की विधानसभा में कृषि उत्पाद मंडी अधिनियम 1938 पारित किया गया, जो मई उन्नीस सौ उनतालीस से लागू हो गया। हालांकि इसका श्रेय सर छोटू राम को ही जाता है, जिन्होंने किसानों के लिए और कई क्रांतिकारी कदम उठाए थे। कृषि उत्पाद मंडी अधिनियम उनमें से एक था। इस कानून के लागू होते ही अविभाजित पंजाब के निर्धारित किए गए इलाकों में मार्केट कमेटियों के गठन का सिलसिला शुरू हुआ। इस कानून के आने के बाद पहली बार पंजाब प्रांत के किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य तो मिलना शुरू हुआ ही, साथ ही बिचौलियों और आड़तियों का शोषण झेल रहे किसानों को उनसे राहत भी मिलनी शुरू हो गई। लेकिन भारत के दूसरे प्रांतों में किसान बिचौलियों, जमींदारों और साहूकारों से संघर्ष तो कर ही रहे थे। यूं तो अलग-अलग स्थानों पर किसानों के विरोध की आवाजें उठती रहती थीं, लेकिन एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सबसे पहला और सबसे बड़ा किसान आंदोलन कब हुआ, इसको लेकर इतिहासकारों के बीच राय बटी हुई है। चलिए एक बार आपको ग्राफिक्स के जरिए हम एक बार आपको समझा देते हैं। 1800 के दशक के बीच के सालों में लेकर अंत तक किसानों के कई बड़े और विद्रोह संघर्ष हुए जो इतिहास के पन्नों में दर्ज हुए। इनमें ब्रितानी हुकूमत की ओर से किसानों पर लगाए गए लगान के खिलाफ भी देश के अलग-अलग हिस्सों में प्रदर्शन किए गए थे। जिस तरीके से आप ग्राफिक्स में देख पा रहे हैं, 1900 की शुरुआत में ही भारत में किसान पहले से ज्यादा संगठित होने लगे। साल 1917 में अवध में किसान लामबंद होने लगे। ये वो दौर था जब साल 1917 में ही अवध में सबसे पहला, सबसे बड़ा और सबसे प्रभावशाली किसानों का आंदोलन किया गया। साल 1919 ने इस संघर्ष को जोर पकड़ लिया। 1920 के अक्टूबर महीने में प्रतापगढ़ में किसानों की एक सबसे बड़ी रैली यहां पर सामने आई। इस दौरान अवध किसान सभा का गठन भी किया गया। उस दौर में किसानों के इस संघर्ष की खबर पूरे देश के किसानों में फैल गई और महाराष्ट्र के किसान नेता बाबा रामचंद्र कई किसानों के साथ इस आंदोलन में शामिल हो गए। बाबा रामचंद्र को पूरी कहानी जुबानी याद थी और वो गांव-गांव घूमकर उसे सुनाते थे और किसानों को गोलबंद करने का काम करते थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी जीवनी में इस आंदोलन और बाबा रामचंद्र का उल्लेख करते हुए कहा कि उन्हें अवध में हुए किसान आंदोलन से काफी कुछ सीखा था। उत्तर भारत में अवध किसान सभा किसानों के सबसे मजबूत संगठन के रूप में उभर कर आया। उत्तर प्रदेश के किसान ब्रिटिश हुकूमत की ओर से लगान में वृद्धि, उपज के रूप में लगान की वसूली के खिलाफ एकजुट होने लगे। उन्होंने एक आंदोलन शुरू किया। अवध के किसान आंदोलन से ठीक पहले यानी साल 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे तो वह उत्तर भारत के किसानों की बुरी दशा और उनके शोषण से काफी परेशान हो गए थे। जबकि ब्रिटिश हुकूमत के काश्तकारी कानून में किसानों के लिए नील की खेती को अनिवार्य कर दिया गया था, जबकि किसान इस कानून से छुटकारा पाना चाहते थे। ऐसे में किसान आंदोलन की वजह से ठंड में किसानों को सड़क पर होने और बेमौत मरना हृदय विदारक है। सरकार और नेताओं को किसानों को ठीक से समझाना चाहिए। किसान आंदोलन को जल्द से जल्द बंद करवाना चाहिए ताकि किसी किसान की जान ना जाए, सत्ता किसी किसान की खूनी ना बन जाए। सियासत को यह हमेशा याद रखना चाहिए कि किसान के वोट के दम पर ही वो चुनाव जीत कर आते हैं। इसके लिए महात्मा गांधी अपने साथ वकीलों की एक टीम बिहार के चंपारण लेकर पहुंचे, जहां किसान ब्रितानी काश्तकारी कानून से सबसे ज्यादा त्रस्त थे। वकीलों की इस टीम में राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, जे बी कृपलानी और मौलाना मजरूल हक भी शामिल थे। इतिहासकारों की माने तो महात्मा गांधी 10 अप्रैल को चंपारण पहुंचे और उन्होंने 15 अप्रैल से चंपारण में इस कानून के खिलाफ सत्याग्रह शुरू कर दिया था। बाद में जवाहरलाल नेहरू भी इसमें शामिल हुए थे। चंपारण सत्याग्रह की तरह ही उस दौरान सरदार पटेल के नेतृत्व में गुजरात के खेड़ा और बरदौली में किसानों का भी सत्याग्रह आंदोलन हुआ। इस आंदोलन के दौरान वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई। 1930 के दशक में महात्मा गांधी के आह्वान पर चौरी चौरा का आंदोलन भी हुआ। गांधी जी के मैदान में उतरने के बाद भारत भर में किसान एकजुट होने लगे और साल 1936 में स्वामी सहजानंद सरस्वती के नेतृत्व में भारत की कम्युनिस्ट पार्टी ने अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया। उस दौर में आजादी के बाद भी किसानों के आंदोलन चलते रहे। इस बीच लाल बहादुर शास्त्री के प्रधानमंत्री रहते हुए साल 1965 में हरित क्रांति की शुरुआत हुई, जिसने उत्तर भारत, खास तौर पर उत्तर प्रदेश और पंजाब के किसानों को आत्मनिर्भर तो बनाया ही, साथ ही भारत के कृषि उत्पादन में काफी बढ़ोतरी हुई। शुरुआत में इसका लाभ पंजाब के किसानों को ज्यादा मिला, बाद में हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों को भी इसका फायदा हुआ, लेकिन दूसरे राज्यों में किसानों के सामने कई समस्याएं खड़ी होने लगी। चलिए एक बार आपको ग्राफिक्स के जरिए 80 के दशक का उदारीकरण का दौर एक बार आपको समझा देते हैं। 1 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी के दौर की है ये बात, जहां पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के एक करनुखेड़ी गांव में बिजली घर जल गया। इलाके के किसान पहले से ही बिजली संकट का सामना कर रहे थे और इसको लेकर बड़े परेशान थे। किसानों के बीच से ही सामने आए एक किसान महेंद्र सिंह टिकैत ने सभी किसानों से बिजली घर के घेराव का आह्वान किया। खुद टिकैत को भी अंदाजा नहीं था कि बिजली घर के घेराव जैसे छोटे से मामले को लेकर लाखों किसान कर्णखेड़ी में जमा हो जाएंगे। किसानों के प्रदर्शन को देखते हुए, उनकी संख्या देखते हुए सरकार भी घबरा गई और उसे किसानों के लिए बिजली की दर को कम करने पर मजबूर होना पड़ा। कुछ इतिहासकार बताते हैं कि ये किसानों की बड़ी जीत थी। तब उन्हें लगा कि वो अपने मुद्दों को लेकर बड़ा आंदोलन भी कर सकते हैं। बस फिर क्या था, उसी साल अक्टूबर महीने में सिसोली में किसान पंचायत बुलाई गई, जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह भी शामिल हुए। किसानों ने अपनी एकता को जान लिया था और महेंद्र सिंह टिकैत के रूप में उन्हें एक किसान नेता भी मिल गया। फिर कुछ ही महीने बाद यानी 1988 में जनवरी माह में किसानों ने अपने नए संगठन भारतीय किसान यूनियन के झंडे तले मेरठ में 25 दिनों का धरना आयोजित किया, जिसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खूब सुर्खियां बटोरी। इस धरने में पूरे भारत के किसान संगठन और नेता शामिल हुए। इस धरने में किसानों की मांग थी कि सरकार उनकी उपज का दाम साल 1967 से तय करे।
इस आंदोलन के बाद महेंद्र सिंह टिकैत ने विदेश की यात्राएं भी की। हालांकि उन्होंने कोई अपना दल नहीं बनाया था, लेकिन उन्होंने जनता दल के प्रत्याशी मुफ्ती मोहम्मद सैयद को मुजफ्फरनगर की सीट पर समर्थन दिया, जिसके बाद सईद लोकसभा में चुनकर गए। हालांकि इस दौरान उनकी राजनीतिक दलों से संघर्ष भी हुआ और नौबत यहां तक आ पहुंची कि टिकैत के खिलाफ मायावती ने अनुसूचित जाति उत्पीड़न कानून के तहत मामला दर्ज कराया। तो वहीं साल 1990 के मुख्यमंत्री रहते हुए मुलायम सिंह यादव ने टिकैत को गिरफ्तार करवा दिया। मुलायम सिंह को पता नहीं था कि टिकैत की गिरफ्तारी के बाद सदन में सड़सठ विधायक भी इस्तीफा दे सकते हैं। टिकैत से पहले उत्तर भारत में सर्वमान्य किसान नेता के रूप में चौधरी चरण सिंह का नाम आता है, जो छपरौली विधानसभा सीट से 40 साल तक लगातार विधायक के रूप में चुने जाते रहे। चौधरी देवीलाल भी किसान नेता थे, लेकिन वो राजनीतिक दल के जरिए आंदोलन करते थे, जो महेंद्र सिंह टिकैत ने कभी नहीं किया। भारत में आजादी के बाद से लेकर आज तक हुए किसानों के आंदोलन या संघर्ष को देखा जाए तो ये साफ है कि किसान संघर्ष तो करते रहते हैं, लेकिन जब बात वोट की होती है तो उनका विरोध और आंदोलन वोट के रूप में परिवर्तित नहीं होता है। मिसाल के तौर पर मध्य प्रदेश के जिस मंदसौर में किसानों का आंदोलन हुआ और पुलिस की गोलीबारी में पांच किसानों की मौत हुई, वहीं से सत्ता पक्ष के उम्मीदवार फिर से जीत कर आए, जबकि किसान ने उन पर अनदेखी के गंभीर आरोप लगाए थे। भारत के करीब 250 किसान संगठनों की संस्था अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति के राष्ट्र संयोजक सरदार वीएम सिंह यही कहते हैं कि जब 80 के दशक तक किसान आंदोलन हो रहे थे तो किसान जाति और धर्म के नाम पर बटा नहीं हुआ था। किसानों के आंदोलन के बाद राजनीतिक दलों को पता चला कि ये कितनी बड़ी ताकत है। इस एकता को तोड़ने के लिए राजनीतिक दलों ने किसानों के बीच जाति और धर्म के नाम पर फूट डालनी शुरू की। किसान इस जाल में फंस गए। यही वजह है कि किसानों की आवाज संसद और विधानसभाओं में ठीक तरीके से उठ नहीं पाती है। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। ये रिपोर्ट आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।